अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों Kuwait में आज ईद अल अधा के मौके पर एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा क्राउड देखा गया। बताया कि Kuwait एयरपोर्ट पर पांव रखने को भी जगह नहीं थी। इसी भीड़ को कम करने के लिए Kuwait DGCA ने एयरपोर्ट पर काफ़ी उपाय लागू किए। बताया है एयरपोर्ट पर काउंटर की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है और पासपोर्ट काउंटर पर कर्मचारियों की संख्या को भी बढ़ा दिया है। साथ ही आप लोग Kuwait के बनाए गए ट्रैफिक कानून को फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी गिरफ्तारी तय है। आपको बता दें कि Kuwait में एक मिस्र की महिला बहुत तेज़ी से अपनी कार को ड्राइव कर रही थी। तेज़ी से कार चलाते वक्त वह नियंत्रण खो बैठी और वहां पर मौजूद एक आइसक्रीम विक्रेता इसकी चपेट में आ गया। बताया है कि इस एक्सीडेंट में आइसक्रीम विक्रेता की मौत हो गई। तो दोस्तों आपको सलाह दी जाती है वाहन चलाते वक्त अपनी और दूसरे की जान को खतरे में ना डालें। Kuwait के बनाए गए ट्रैफिक कानून को फॉलो करें। साथ ही आज के दिन ईद अल अधा के मौके पर Kuwait ने जेल से कैदियों को रिहा कर दिया है ताकि वे अपने परिवार के साथ ईद अल अधा को सेलिब्रेट कर सकें। बताया है कि ये कैदी वो हैं जो पुलिस के कर्मी थे, यानी कि Kuwait में जो अधिकारी रिश्वत लेते पकड़े गए और काफ़ी ज़्यादा गैर मुल्कियों के लाइसेंस को अप्रूव करवाया, इसी को लेकर इनको गिरफ्तार किया गया, लेकिन इन सभी को रिहा कर दिया गया है। तो दोस्तों ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन ख़बरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।